नमस्कार, आपका स्वागत Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम। आयुष्मान खुराना जल्द ही 2019 में आई ब्लॉकबस्टर कॉमेडी ड्रीम गर्ल के सीक्वल के साथ वापस आ रहे हैं। फिल्म 25 अगस्त को सिनेमाघरों में रिलीज के लिए तैयार है। इस बीच मीडिया को दिए इंटरव्यू में आयुष्मान ने कहा कि ड्रीम गर्ल 2 में वह अनन्या पांडे को लीड एक्ट्रेस के तौर पर कास्ट करने को श्योर नहीं थे। एक्टर ने बताया कि उन्हें लग रहा था कि अनन्या इस रोल के लिए सही चॉइस नहीं है। एक इंटरव्यू में आयुष्मान ने कहा, मैं हमेशा सोचता था कि वह एक शहरी लड़की है, ऐसे में वह भारत के टीयर 2 शहर मथुरा की लड़की का किरदार में कैसे ढल पाएगी, लेकिन वह मथुरा की बोली और वहां से जुड़े किरदार में तुरंत ढल गई। हमारे देश में हर 10 किलोमीटर पर लहजा बदल जाता है, लेकिन वह उनका उच्चारण बहुत अच्छा है। उन्होंने अपने किरदार को तुरंत पकड़ लिया। आयुष्मान ने आगे कहा, अगर आप मुंबई की लड़की हैं तो इस तरह के लहजों को पकड़ना मुश्किल होता है। मैं तो फिर भी हिंदी बोलता हूँ, हिंदी में सोचता हूँ, इसलिए मुझसे इस तरह के किरदार हो जाते हैं। लेकिन उन्होंने वाकई फिल्म में बहुत अच्छा काम किया है। हमने इससे पहले भी फिल्म पति पत्नी और वो में उन्हें देखा था। वो इससे पहले भी यूपी की एक फिल्म कर चुकी हैं। हमें वहाँ की बोली सिखाने के लिए एक शख्स थे, यश चतुर्वेदी, जिन्होंने हमारी काफ़ी मदद की। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।